हे गाइस नमस्ते दोस्तों। तो आज के इस वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं। तो जब हमारी दिन शुरुआत होती है तो हम क्या-क्या अपने चार्ट पे देखना शुरू करते हैं और हमारा एनालिसिस किस तरीके से होता है और मेरी स्ट्रैटेजी किस तरीके से काम करता है। होप अगर आप जो इम्पोर्टेंट है, जो ऑलरेडी हमारे बहुत सारे जो अपलोडेड वीडियो है वो देख के कुछ ना तो कुछ फुटप्रिंट रीडिंग हो गया या how to combine the footprint with delta, ये सब कुछ सीखे होंगे, तो आपको इस वीडियो में ये पता चलेगा कि हम की लेवल्स का रेफरेंस लेके किस तरीके से market में एंट्री करते हैं, right. So let's start begin. तो पहला है कि सबसे important key levels. I know बहुत सारे लोगों को की लेवल्स आइडेंटिफाई करने में uh, हर एक ट्रेडर का एक डिफरेंट की लेवल आइडेंटिफाई करने का तरीका होता है। फॉर एग्जांपल कोई market प्रोफाइल यूज़ करता है, कोई मूविंग एवरेज यूज़ करता है, कोई वी वैप यूज़ करता है, एंड पिवट पॉइंट हो गया, as well as Bollinger band हो गया, केल्थिन चैनल हो गया, सुपर ट्रेंड हो गया। Yes, you can use anything to identify the key levels. लेकिन जब orderflow की बात आती है, सबसे अच्छी काम करती है market प्रोफाइल और वॉल्यूम प्रोफाइल के की लेवल्स। ये जितने भी जो प्रो ट्रेडर्स हैं ना, मैं उनके मुंह से सुना हूँ। Okay, even I do personally use the market profile, क्योंकि market प्रोफाइल आपको लिक्विडिटी कहाँ पे है ये बता देता है, right. I personally don't use the volume profile, I have my own reason, लेकिन मैं market प्रोफाइल को वॉल्यूम प्रोफाइल से थोड़ा एडवांस मानता हूँ। ऐसा नहीं मान रहा हूँ कि वो लोग गलत है, मेरे हिसाब से market profile work better than volume profile. तो मैं ये सोच के मैं अपना की लेवल्स market प्रोफाइल और मूविंग एवरेज पे सबसे ज़्यादा ध्यान देता हूँ। ओके, तो आप अगर पिवट पॉइंट्स के ऊपर बहुत सारे दिन पे काम कर रहे हैं, again you are using the CPR, you can use those, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से आप वहाँ पे काम कर सकते हो, राइट। तो ये होने के बाद आपने आइडेंटिफाई करके लिया key levels. Why key levels? Key levels ही क्यों? देखिए, हमेशा orderflow में आपको limit buyers, limit sellers, market buyers and market sellers, ये इन्फॉर्मेशन आपको मिलता है। ऐसा नहीं कि आपको हर एक कैंडल में इस, इस तरीके का इन्फॉर्मेशन मिल रहा है तो you directly jump into those trade, नहीं, वही तो सबसे बड़ा मिस्टेक है। नहीं तो orderflow trading आप सीख के हर एक ट्रेड पे अगर आप एंट्री करने लगोगे, then you will end up with losing the trade. Then आपको orderflow कहाँ पे देखना चाहिए, specially at the key levels. Key levels के आसपास या की लेवल के पास ही आपको orderflow को, डेटा को देखना ज़रूरी है और आपको किस तरीके का वॉल्यूम में वहाँ पे रिएक्शन कर रहा है वो देखना ज़रूरी है। For example look at here, मैंने इस जगह पे इस दिन का market प्रोफाइल के ये जो की लेवल्स है ये ड्रॉ करके लिया था, एंड जब मैं इस दिन पे आया and this is how the first candle opened and it has tested the market and इस तरीके से इसने रिजल्ट दिया। तो हमारे, मेरा एक सजेशन है, क्योंकि हर एक ट्रेडर का एक डिफरेंट व्यू होता है market के लिए, या हर एक स्टूडेंट का एक डिफरेंट व्यू होता है। कोई अपना trade market में एक घंटा trade इनिशिएट नहीं करेगा, कोई अपना trade आधा घंटा इनिशिएट नहीं करेगा, कोई अपना trade पंद्रह मिनट इनिशिएट नहीं करेगा। It's up to you. आप अगर आप market में स्टार्टिंग के वॉलेटिलिटी से थोड़ा सा दूर हट के आप आराम से एक दिन में एक trade ही बनाना चाहते हैं, then you can do it, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और एक चीज़, और एक चीज़ कि बहुत सारे लोगों में एक आ, क्या रहता है कि आ, एक मेंटालिटी रहती है कि पूरा दिन trade करने के लिए मत बैठो। Yes, that is also true. आप ये डिसाइड करो कि market में किस सेशन में ट्राई ट्राई करना है और आपको हर एक दिन में कितना trade बनाना है। ओके, कितना trade बनाना है तो आप ये मत सोचो कि एक दिन में मैं दस trade बनाऊंगा। नहीं यार, इतना भी सोच के मत आओ, क्योंकि इंडियन market का टाइमिंग कितना है, छः घंटे का है। तो अगर आपको यहाँ से दो से तीन trade भी मिला तो बहुत ही अच्छा है। Some time it might go up to five. Okay, scalping के लिए मैं बोल रहा हूँ, अगर आप इंट्राडे करोगे तो maximum you can get only two. तो डिसाइड कीजिए आपको किस सेशन में काम करना है। Divide this entire market into three. आप इस तरीके से इस टाइम फ्रेम में आराम से काम कर सकते हो। अगर आपको इस सेशन में एक trade मिल रहा है, वन रेस टू वन भी मिल रहा है, बुकेट। इसमें एंट्री मिल रहा है, वन रेस टू वन मिल रहा है, बुकेट। इसमें मिल रहा है, वन रेस टू वन मिल रहा है, बुकेट। लेकिन we can decide कि किस दिन कौन सा market, कि आइदर the market एक बड़ा सा मोमेंटम देने वाला है, क्या market साइडवेज में जाने वाला है, उसके ऊपर भी हम we can make analysis, और इसके ऊपर भी हम अपना किस दिन पे कितना बड़ा टारगेट ले सकते हैं उसका भी कुछ पता चल सकता है, राइट। तो ये होने के बाद आपका अपना टाइम फ्रेम सिलेक्ट कीजिए। और मैं personally I do trade of five minute. मुझे पता है कि बहुत सारे यूट्यूब पे वीडियोस भी अवेलेबल हैं, वो थर्टी मिनट का टाइम फ्रेम यूज़ करते हैं, लेकिन मैं वो टाइम फ्रेम प्रीफर नहीं करता। अगर इतना बड़ा टाइम फ्रेम है तो बड़ा स्टॉप लॉस हो सकता है और बहुत देर भी वेट करना पड़ता है। अरे वो मैं उस तरीके का आदमी नहीं हूँ इतना टाइम वेट करूँ। I use the five minute time frame, that's enough for me. क्योंकि मैं ये गलत नहीं बोल रहा हूँ कि जो थर्टी मिनट यूज़ कर रहे हैं वो गलत है, नहीं। Again they have their own different strategies और उनका market को देखने का नज़रिया कम्प्लीटली डिफरेंट हो सकता है, लेकिन मैं फाइव मिनट यूज़ करता हूँ। इंडियन market में हो गया, फाइव मिनट यूज़ करता हूँ आराम से। इसके बाद आ गया कि आपको, आपने तो की लेवल्स आइडेंटिफाई किया और आपको एंट्री कहाँ पे करना चाहिए और किस तरीके का डेटा आपको देखना चाहिए। देखिए, जब भी प्राइस जो की लेवल्स एंट्री करती है, यहाँ पे किस तरीके का ट्रेडर डोमिनेट करता है, वो डोमिनेट करने के बाद क्या उसने आ, वो जीत रहा है, क्या उसने फेल किया है, उस तरीके का इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल सकता है। फॉर एग्जांपल, अगर आप इस पर्टिकुलर, मैं कैंडल तो नहीं दिखाऊंगा but I will show you, अगर आप इस पर्टिकुलर दिन के, अगर आपके पास एक what you call that गो चार्टिंग का सब्सक्रिप्शन वगैरह होगा तो then we can take a reference of. और इस दिन का कैंडल के ऊपर यहाँ पे लिमिट सेलर्स बैठे हुए थे। Limit sellers are dominating on this candle and इस जगह पे उसने की लेवल्स को सपोर्ट भी लिया था और सडनली जितने भी लिमिट सेलर्स थे ना उन सभी को market बायर्स ने एग्रेसिवली ऊपर की तरफ ढकेला था। और ये रिएक्शन कहाँ पे हुआ? At the specific key level. ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। market बायर्स देखिए market में जब लिमिट सेलर्स आते हैं तो वो क्या करते हैं, वो एक रेजिस्टेंस क्रिएट करते हैं market में। तो एक रेजिस्टेंस अगर बना हुआ है यहाँ पे तो ये कब टूटेगा? जब सबसे ज़्यादा market बायर्स आएंगे तभी ये रेजिस्टेंस टूट के ऊपर जाएगा। दैट्स इंडिकेट्स कि market में जो बायर्स है, जो market बायर्स है, उनका इंटेंशन, इंटेंशन है कि market को ऊपर लेके जाने के लिए। हो गया, देन यहीं से आपको पता चलेगा कुछ इन्फॉर्मेशन। और इसके बाद देखिए the 21 moving average has breakout and pull back. जब market पुल बैक लेता है, इवन मेरा ए वन पी सेटअप और मेरा D, D one P setup, ये दोनों पुल बैक पे ही है। मेरे पास सिर्फ चार स्ट्रेटजीज है, मैं बोलूँगा भी आगे। देखिए इस जगह पे the price has given a breakout and pull back. क्या आपको यहाँ पे लिक्विडिटी दिखती है क्या? किसकी लिक्विडिटी होना चाहिए आपको? लिमिट बायर्स की। क्यों? लिमिट बायर्स यहाँ पे आने के बाद ही आपको पता चलेगा कि market यहाँ से नीचे नहीं जाएंगे, राइट। जब आपको इस तरीके का इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिल रहा है then you do initiate a trade, right. I hope, I hope आपको पता चल चुका होगा कि market में हम किस तरीके से डेटा कहाँ पे इनिशिएट करते हैं। जैसे कि मैं बोला कि मेरे पास देखो I have the only four strategies. मेरी स्ट्रैटेजी के ऊपर दो पुल बैक की स्ट्रैटेजी है कि अप ट्रेंड में पुल बैक कैसे trade करें उसके लिए ए वन पी का सेटअप, डाउन ट्रेंड में पुल बैक कैसे करें यूज के लिए D one P setup, up trend में रिवर्सल कैसे trade करें इसके लिए A two R setup, down trend में आपको रिवर्सल कैसे trade करें उसके लिए डी टू आर सेटअप। ये चार ही स्ट्रैटेजीज हैं। I know कि आप भी सोचते होंगे कि यार ये चार स्ट्रैटेजी बहुत काफ़ी होंगे क्या? यस, ये बहुत ही काफ़ी है क्योंकि based on this formation itself the market works. ऐसा नहीं कि मु-, अगर मुझे स्ट्रैटेजी बनानी होती तो मैं इम्बैलेंस की भी स्ट्रैटेजी बना सकता था, लेकिन जो इम्बैलेंस जो कॉन्सेप्ट है it's will give you the additional confirmation कि market में यहाँ पे बाइंग प्रेशर बन रहा है या सेलिंग प्रेशर बन रहा है। एंड, uh, इसके ऊपर आप market में एंट्री नहीं बना सकते, अंडरस्टैंड दिस। इसके ऊपर आप अपना व्यू बिल्डिंग कर सकते हो। और अनफिनिश्ड ऑक्शन हो गया, स्ट्रक्ट बायर्स और स्ट्रक्ट सेलर्स हो गए, बहुत सारे ऐसे कॉन्सेप्ट है जो मा-, यूजुअली orderflow में आते हैं। हर एक चीज़ पे आपको एंट्री नहीं बनानी है, आपको एंट्री बनानी है specially to look into the those things जहाँ पे market एक पुल बैक लेता है और, अ, जो आपको प्योरली जो फुटप्रिंट है और डेल्टा है आपको रीड करना आना चाहिए। फॉर एग्जांपल जब बात आती है मेरी स्ट्रैटेजी के बारे में, आई विल एक्सप्लेन हियर कि मैं यहाँ पे देखिए ये पूरा डाउन ट्रेंड market था, एक दो तीन चार, पाँच, इस जगह पे how to initiate a sell trade. तो जब भी प्राइस, इसको हम बोलते हैं we have a D one P setup, इसको डी वन पी सेटअप हम बोलते हैं। तो जब जब भी प्राइस पर्टिकुलरली एक पुल बैक लेता है तो these are the points to initiate a sell trade मेरे लिए। देखिए, और एक मैं चीज़ यहाँ पे क्लियर कट बोलता हूँ, ये बहुत ही पुराना सेटअप है और बहुत ही आ, मतलब एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप है, क्योंकि market में पुल बैक सबसे अच्छा काम करता है। कुछ लोग क्या करते हैं कि वो कंफर्मेशन के लिए यहाँ पे प्राइस एक्शन यूज़ करती है, आराम से यूज़ करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कुछ लोग वॉल्यूम देखना पसंद करते हैं, कुछ लोग रेनको देखना पसंद करते हैं, कुछ लोग हाइकन मैं भी हाइकन देखता हूँ, कुछ लोग हाइकन देखना पसंद करते हैं। इट डजेंट मैटर कि आप यहाँ पे क्या देखना पसंद करते हैं, लेकिन pull back trades are most successful मेरे लिए आज तक वही बना है। लेकिन मैं एक एडिशनल कंफर्मेशन के लिए जब बात आती है तब मैं order flow analysis, ये जो टूल है, ये टूल यूज़ करके यहाँ पे किस तरीके के ट्रेडर यहाँ पे डोमिनेट कर रहे हैं वो देख के ट्रेड करता हूँ। That's a simple order flow, it's just a tool. वो आपको बताएगा कि किस जगह पे आ, किस तरीके का ट्रेडर है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे आपको ये भी बताऊँगा कि market में यहाँ पे यहाँ से लेके एक पुल बैक आया एंड इस जगह पे मुझे लिमिट सेलर्स दिखाई दे रहा है। देन लिमिट सेलर्स क्या करते हैं, market में एक रेजिस्टेंस फॉर्म करते हैं and I took some trade here and take the sell trade and suppose what I did, I have kept my stop loss somewhere around here and suddenly what happened, कुछ ना तो कुछ हुआ market में, सडनली स्पाइक आया and again the market starting falling down side. तो यहाँ पे ये जो स्पाइक आया है ना, ये स्पाइक मुझे बचा नहीं सकता if I kept the stop loss here. तो एक स्पाइक किसके वजह से आया है? It might be because of कुछ न्यूज़ के वजह से, कुछ हाई वॉल्यूम ट्रेड होने के वजह से, स्पेशली ऐसे कुछ market में ना, स्पेशली इंडेक्स में न्यूज़ आने के वजह से ही market में स्पाइक्स आते हैं। अगर आपको लगता है कि market में यहाँ पे स्पाइक्स आने वाला है, this is what the down trend is, then sometime what I do, I do never trade. That's a simple trade, क्या बोलते हैं उसका ऑप्शन मैं चूज़ करता हूँ। अगर market में आने वाले market में अगर न्यूज़ है मैं ट्रेड ही नहीं करता हूँ। अगर आपको और भी कुछ व्हाट यू कॉल दैट, यहाँ पे उतना कंफर्मेशन नहीं है, I do have I don't have much confirmation to initiate a sell trade here. It's called D two, sorry D one P, D D one P का जो सेटअप है यहाँ पे अगर मुझे अच्छा कंफर्मेशन नहीं है, then I suggest our students to trade with a small quantity. अगर आपको यहाँ से market कुछ ना तो कुछ गिरने के लिए मिला, देन रादर देन ज़ीरो आप कुछ ना तो कुछ बना सकते हो यहाँ पे इसके लिए। तो इसी वजह से हमारा जो सेटअप है ना, it's a very easy and I was not promoting anything about my setup. मैं पुल बैक को सपोर्ट कर रहा हूँ। मुझे पता है कि बहुत सारे लोग अपने बड़े बड़े कैंडल्स आने के बाद ट्रेड करना चाहते हैं और ब्रेकआउट पे ऊपर ट्रेड करना चाहते हैं। मैं कभी भी ब्रेकआउट के ऊपर ट्रेड नहीं करता हूँ, मैं हमेशा पुल बैक पे ट्रेड करता हूँ। जब market एक रजिस्टेंस या सपोर्ट का ब्रेकआउट देता है ना, then what I do, I look into those pattern which I have teach you in previous videos. मैंने प्रीवियस वीडियो में फुटप्रिंट पैटर्न्स के बारे में आपको बताया था। एंड जिस जगह पे जब market एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस ब्रेक करता है, वहाँ पे किस तरीके का पैटर्न बन रहा है, उसके बाद मैं क्या करता हूँ, अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस हो गया या half of the position close हो गया, वो सब कुछ क्लोज करता हूँ। सो, इसीलिए मैं इस जगह पे ये बताना चाहता हूँ कि market में की लेवल्स के लिए हम इस जगह पे market में मूविंग एवरेज कंसिडर करते हैं। ऐसा ये मत सोचिए कि मूविंग एवरेज इज़ द बकवास इंडिकेटर, नहीं, मूविंग एवरेज अच्छा इंडिकेटर है। बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं कि market को उसको यूज़ करना किस तरीके से करना चाहिए। और और एक चीज़ और एक चीज़ फॉर एग्जांपल इस जगह पे you can take the reference and या इस जगह पे मैंने बोला था कि हाँ यहाँ पे कुछ uh, एक हायर लो पैटर्न बनाया and we got a limit buyers interaction. और इस जगह पे जैसे कि मैं मैंने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, market कब तक ऊपर जाएगा, जब तक इस पूरे ट्रेंड को लिमिट बायर्स का लिक्विडिटी मिलता रहेगा तब तक market ऊपर होल्ड करेगा। ओके, और it need a support of aggression market buyers to push the price upside. जब इन दोनों को आपका इन्फॉर्मेशन मिलता है तब तक आप अपना trade आराम से बना सकते हो। ओके, तो इस तरीके से हम अपना trade इनिशिएट करते हैं। और जैसे कि मैं बोला कि मैंने अपने trade कहाँ पे what you call that initiate करता हूँ, specially at the pull back. अगर आप यहाँ पे भी देखोगे what are the pull backs are here, एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, ये रहे तीन पुल बैक इस पूरे ट्रेंड में। यहाँ से पूरा market एक रिवर्सल हो गया, एक पुल बैक यहाँ पे डाउन साइड पे। अगर आप यहाँ पे अच्छा डेटा मिलता है then you initiate a trade. अगर आपको आपको अच्छा डेटा नहीं मिल रहा है देन लीव इट, क्योंकि market में यहाँ पे तो अगर आप देखोगे this is also pull back for up trend. So जब इस तरीके पास जब market एक सपोर्ट के पास आने के बाद what kind of and data it is making, again it's depend. तो मेरी जो स्ट्रैटेजी है और मैं सबसे ज़्यादा वो काम करता हूँ orderflow पे, पुल बैक पे। फॉर अगेन यहाँ पे भी D one P setup, D one P setup, D one P setup, D one, D one P, D one P, D one P, D one P, इस सब जगह पे डी वन पी सेटअप मिल रहा है। Either it is a high probability setup, either it is a low probability setup. हम क्या करते हैं कि we do follow some checklist. इस तरीके का डेटा हमें orderflow में दिख रहा है तो ये हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप है, और इस तरीके का डेटा हमें दिख रहा है तो ये लो प्रोबेबिलिटी सेटअप है। जहाँ पे हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप है हम क्या करते हैं, बड़े वॉल्यूम से trade करते हैं। जहाँ पे छोटी प्रोबेबिलिटी सेटअप है उस जगह पे हम अपना what you call that low volume से trade करते हैं, क्योंकि जब भी लॉस होगा छोटा होगा, प्रॉफिट होगा तो बड़ा होगा। ये मेरी मेंटालिटी है market में trade करने के लिए। मुझे बहुत सारे कॉन्सेप्ट की कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं सिर्फ पुल बैक पे trade करता हूँ। Pull back, pull back, pull back, pull back, pull back, pull back, pull back. So ये आपको पता चलेगा कि ये कितना स्ट्रांग पुल बैक है, ये पता चलेगा, ये पता चलेगा। मतलब pull back trades are very important. आप simply take a reference of those. यहाँ पे देखिए कहाँ पे पुल बैक नहीं होता, पुल बैक, ये रहा पुल बैक, एक, दो, तीन, चार, ये सब कुछ पुल बैक के ट्रेड है। यहाँ पे हम क्या करते हैं, सिर्फ इस जगह पे किस तरीके का डेटा आ रहा है, किस तरीके के ऑर्डर ज़्यादा पंच हो रहा है, वो डेटा देके हम अपना trade इनिशिएट करते हैं। दैट्स इट. यही है मेरी स्ट्रैटेजी, यही इसी के ऊपर मैं काम करता हूँ। और जब बात आती है डिसेंट्रलाइज market की, वहाँ पे थोड़ा सा इसका ट्विस्ट हो जाता है, क्योंकि उस जगह पे we don't have a much confirmation about the limit buyers और लिमिट सेलर्स। वहाँ पे ये डिसेंट्रलाइज market में जैसे कि हो गया फॉरेक्स का स्पॉट चार्ट और क्रिप्टो का, क्रिप्टो market का स्पॉट, ऑब्वियसली वहाँ पे उतना वही trade करते हैं, क्रिप्टो market हो गया। और गोल्ड का, गोल्ड या ऐसे कुछ मेटल्स है वो उसका भी स्पॉट चार्ट रहता है, सिल्वर का स्पॉट चार्ट हो गया। इस जगह पे क्या रहता है कि हमें जो, जो पार्टिसिपेशन है ना उसका इन्फॉर्मेशन एक्यूरेट नहीं मिलता। सो हम ऐसा कुछ डिफरेंट देता डेटा वहाँ पे देख के trade करते हैं। और ट्रस्ट मी, ऐसा नहीं कि आप orderflow को यूज़ करके सिर्फ आप सेंट्रलाइज market में काम कर सकते हैं। You can also work on decentralise market. बस आपको उसके ऊपर किस तरीके से काम करना चाहिए वो पता रहना चाहिए। आगे आने वाले दिनों में मैं ये भी बताऊंगा कि सेंट्रलाइज market और डिसेंट्रलाइज market क्या होता है, अगर आपको पता नहीं है, ये और भी कुछ लोगों को हेल्प करेगा कि to initiate some good trades, right. So this is how I do initiate my trade based on the pull back. और ये थी मेरी स्ट्रैटेजीज। एंड इस तरीके से डेटा मैं इस जगह पे देखना पसंद करता हूँ और इस तरीके से आप market में की लेवल्स आइडेंटिफाई कर सकते हैं and you can take the reference of this indicator to identify the key levels. I hope आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ सीखने के लिए मिल चुका होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.